सभी लोगों को नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आज जो हम लेकर आए हैं सेकंड प्रैक्टिस सेट, जो कि टीजीटी और पीजीटी के लिए बहुत ही मोस्ट और इम्पोर्टेंट रहने वाली है। इससे, इस प्रैक्टिस सेट से अधिकतर आपको टीजीटी और पीजीटी दोनों में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि मरकरी का स्तर अचानक गिर जाता है तो क्या होगा? ठीक है, अधिकतम गर्मी होती है, तूफानी दशा होती है, भारी वर्षा होती है और स्वच्छ मौसम होता है। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट हो जाएगा। यदि मरकरी जो होता है, पारा जो होता है, उसका स्तर जो होता है नीचे गिरा, गिर जाता है, यानी कि गिरावट आ जाती है, तो कौन सी प्रक्रिया इसमें होने लगती है? तो वो संकेत करेगा तूफानी दशा होनी होती है। ठीक है, यानी कि तूफान आने की आशंका अधिकतर बनी रहती है। तो सेकंड ऑप्शन एकदम हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर तीन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूछ रहा जायद मक्का के लिए उर्वरक यानी कि एन पी के की मात्रा होती है। ठीक है, जायद मक्का जो हम बुआई करते हैं उसके लिए एन पी के नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा कितनी डाली जाती है। पहला ऑप्शन है सौ, यानी कि सौ नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस पचास और के यानी कि पोटास पचास। ठीक है, तो इसकी दर से डालना चाहिए या तीस चालीस चालीस अनुपात की दर से डालना चाहिए या एक सौ बीस साठ साठ के अनुपात से डालना चाहिए या चालीस बीस बीस के अनुपात से डालना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि 120 किलो नाइट्रोजन हो जाएगी, साठ साठ किलो फास्फोरस और 60 किलो पोटास हो जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है समोच्च के साथ आवंटित सीढ़ी में पानी देने को कहते हैं। ठीक है, सीढ़ीदार सिंचाई कहते हैं, समोच्च सिंचाई कहते हैं या नियंत्रित सिंचाई कहते हैं या बेसिन सिंचाई कहते हैं। तो ऐसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? सीढ़ीदार सिंचाई कहा जाता है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है बुआई के बाद आलू की उपयुक्त सिंचाई की आवश्यकता होती है। ठीक है, अगर आप बुआई कर दिए हैं आलू की तो उपयुक्त सिंचाई की आवश्यकता कितनी होती है, कितने सेंटीमीटर आपको सिंचाई करना है, पच्चीस सेंटीमीटर, पैंतालीस सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर या दस सेंटीमीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दस सेंटीमीटर, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है फसल की उपज में प्रति यूनिट पानी जो फसल के वाष्पन वाष्पोत्सर्जन में इस्तेमाल होता है जाना जाता है। जल का वितरण क्षमता के रूप में, जल उपयोग क्षमता के रूप में, जल प्रयोग क्षमता के रूप में या कन्वेंस क्षमता के रूप में। तो चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जल उपयोग क्षमता के रूप में, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर। क्वेश्चन नंबर पांच कह रहा है कि फसल की संपूर्ण शुष्क उत्पादित पदार्थ कहलाता है। शुष्क पदार्थ उपज, बायोलॉजिकल उपज, फसल उत्पादन या आर्थिक उत्पादन, इन चारों में से बताइए कि कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि बायोलॉजिकल उपज, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा सकल बोया गया क्षेत्रफल के अंतर्गत आता है। ठीक है, पहला ऑप्शन है शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल प्लस एक बार से अधिक बोया गया क्षेत्रफल। दूसरा ऑप्शन है शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल प्लस परती भूमि। तीसरा ऑप्शन है शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल प्लस परती भूमि प्लस वन आच्छादित भूमि। चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। इन चारों में से बताइए सकल बोया गया क्षेत्रफल के अंतर्गत आता है, कौन सा अंतर्गत आता है इसके बताना है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल प्लस एक बार से अधिक बोया गया क्षेत्रफल। तो ये पहला ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है ग्रामीण निर्धनता दूर करने का कार्यक्रम है J R Y, R L E P G, I R D P या उपयुक्त में से सभी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जामों में देखा गया है, पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उपयुक्त सभी, जिसको जे आर वाई भी कहते हैं, R L E G P भी कहा जाता है, I R D P भी कहा जाता है, यानी कि हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा अल्प विकसित देशों की विकास रणनीति में किस संतुलन को अपनाया जाना चाहिए? सगमगामी संतुलन, प्रतिगामी संतुलन, मौद्रिक संतुलन या उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मौद्रिक संतुलन। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है, यानी कि दसवीं पंचवर्षीय योजना जो है कौन से साल में या कौन से सन में आई थी? 2001 से 2006 में, 2000 से लेके 2005 में, 2002 से लेके 2007 या उन्नीस सौ पंचानवे से लेके 2000 के बीच में। तो दसवीं पंचवर्षीय योजना की जो समय था यानी कि कार्यकाल था 2002 से लेके 2007 तक। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किए, कब हुआ था? अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में, अगस्त 1950 में, अगस्त उन्नीस सौ बावन में, अगस्त 1960 में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? अगस्त उन्नीस सौ बावन में, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 पर।
क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है, निम्नलिखित साधनों में से कौन सा साधन एक ही समय में दो ज्ञानेंद्रियों को सम्मिलित करता है? ठीक है, पहला है पोस्टर, दूसरा है मॉडल्स, तीसरा है रेडियो, चौथा ऑप्शन है दूरदर्शन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि देखने और सुनने का दोनों काम कौन करता है? ये दूरदर्शन करेगा, जो टेलीविज़न होता है, सुनाई भी देता है और देख भी सकते हैं, दोनों में काम दे देता है। बाकी रेडियो को सुन सकते हैं, पोस्टर को हम देख सकते हैं, मॉडल्स को भी देख सकते हैं। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दूरदर्शन। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है, प्रशिक्षण एवं संपर्क पद्धति संबोधित दिया गया था। ठीक है, संबोधन दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था यही आपको बताना है। पहला ऑप्शन है एन ई बोरलोग द्वारा, दूसरा एम एस स्वामीनाथन द्वारा, डैनियल बेनोर द्वारा या बी पी पाल द्वारा। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि प्रशिक्षण एवं संपर्क पद्धति जो है किसके द्वारा संबोधन किया गया था? ये डैनियल बेनोर द्वारा संबोधन किया गया था। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है, एक गोल मेज परिचर्चा को कहते हैं, पैनल कहा जाता है, संगोष्ठी कहा जाता है, फोरम कहा जाता है या कार्यशाला कहा जाता है। तो चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि एक गोल मेज परिचर्चा को क्या कहते हैं? कार्यशाला कहा जाता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है, ग्रामीण समाज शास्त्र एक विज्ञान है। ठीक है, ग्रामीण समाज का, ग्रामीण समुदाय का, ग्रामीण वातावरण का, ग्रामीण संगठनों का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट वाला ग्रामीण समाज का, पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है, बुद्धि भागफल बताता है, क्षमता उम्र का, स्कूल जाने की उम्र का, या कालक्रमिक उम्र का, या मानसिक उम्र का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मानसिक उम्र को बताता है क्या, बुद्धि भागफल। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है, प्रक्षेपित श्रव्य और दृश्य साधन की पहचान कीजिए। कठपुतली, चलचित्र, ड्रामा या लोक संगीत, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि श्रव्य और दृश्य साधन की पहचान करना है। ठीक है, चलचित्र, ठीक है, ये जो है ये आपका क्या है, प्रक्षेपित श्रव्य दृश्य साधन है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं अठारह पर। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है, अगर केवल दो सिंचाई उपलब्ध हो तो गेहूं की फसल में किस अवस्था पर सिंचाई करनी चाहिए? ठीक है, पहला ऑप्शन है ताजमूल किले फूटते समय, दूसरा है किले फूटने और पुष्पन अवस्था में, तीसरा ऑप्शन है पुष्पावस्था और दुग्धावस्था में, चौथा ऑप्शन है ताजमूल और पुष्पा अवस्था में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ ऑप्शन ताजमूल और पुष्पन अवस्था में दो सिंचाइयों की उपलब्ध करना चाहिए। ठीक है, अगर सिंचाई दो ही करनी है गेहूं में तो कौन कौन से अवस्था, ताजमूल पर करनी है, दूसरा ये फ्लावरिंग स्टेज पर करना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं उन्नीस पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन टीजीटी और पीजीटी में आने की ज़्यादा संभावना रहती है। देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, उत्तर प्रदेश के मैदानी भाग में सोयाबीन की बुआई का उचित समय है। ठीक है, आपको बताना है। तो उत्तर प्रदेश का जो मैदानी भाग है, ठीक है, वहाँ पर सोयाबीन की बुआई का उचित समय क्या है? 20 जून से 10 जुलाई, 10 जून से 20 जुलाई, 20 जून से 30 जुलाई और 25 जून से 5 जुलाई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 20 जून से लेके 10 जुलाई तक हम मैदानी भागों में जो उत्तर प्रदेश का है उसमें हम इसकी बुआई आसानी से कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 20 पर। क्वेश्चन नंबर 20 काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ रहा है पी एच बी इकहत्तर निम्नलिखित में से कौन सी फसल की प्रजाति है? बौने गेहूं की, हाइब्रिड धान की, हाइब्रिड ज्वार की या हाइब्रिड मक्का की। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि हाइब्रिड धान का, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है मेरे दोस्तों, मक्का की फसल में 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर फास्फोरस देने के लिए कितनी सिंगल सुपर फास्फेट की आवश्यकता होगी? 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 375 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 425 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, इसका सेकंड नहीं रहेगा, 375 किलोग्राम रहेगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 375 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर सिंगल सुपर फास्फेट की आवश्यकता होती है, ये आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है धान की कटाई का उचित समय होता है बाली निकलने के 10 से 15 दिन बाद, बाली निकलने के 15 से 25 दिन बाद, बाली निकलने के 30 से 35 दिन बाद, बाली निकलने के 40 से 50 दिन बाद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बाली निकलने के 30 से 35 दिन बाद हम धान की कटाई कर सकते हैं। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है मूंग के बाद धान की रोपित फसल में नाइट्रोजन की कितनी मात्रा बचाई जा सकती है? 20 से 25 किलोग्राम, 30 से 40 किलोग्राम, 45 से 50 किलोग्राम, 50 से 60 किलोग्राम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से नाइट्रोजन की मात्रा हम बचा सकते हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है मक्का, आलू, गन्ना, सूरजमुखी की सस्य चक्र गहनता होती है 100 प्रतिशत, डेढ़ सौ प्रतिशत, सौ, दो सौ प्रतिशत या ढाई सौ प्रतिशत। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 200 प्रतिशत, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कौन सी सूखा अवरोधी फसल है? ठीक है, धान है, ज्वार है, चना है या गेहूं है। इन चारों में से बताइए कौन सी सूखा अवरोधी फसल है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि चना जो होती है ये क्या होता है, सूखा अवरोधी फसल है एक प्रकार का।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है रोक फास्फेट है। रोक फास्फेट क्या है ये आपको बताना है। जल विलेय उर्वरक है, साइट्रेट विलेय उर्वरक है, अविलेय उर्वरक है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि अविलेय उर्वरक है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पर। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है अमीनो नाइट्रोजन युक्त नाइट्रोजन उर्वरक है। ठीक है, आपको बताना है अमीनो नाइट्रोजन युक्त नाइट्रोजन उर्वरक कौन सा है इसमें। पहला ऑप्शन है अमोनियम सल्फेट, दूसरा यूरिया, तीसरा अमोनियम सल्फेट नाइट्रेट, चौथा ऑप्शन है कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि अमोनियम सल्फेट को क्या कहते हैं, अमीनो नाइट्रोजन युक्त नाइट्रोजन है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है मेरे दोस्तों जिप्सम फास फास्फेटिक उर्वरक है। ठीक है, जिप्सम एक फास्फेटिक उर्वरक है। तो यूरिया फास्फेट है, डाई अमोनियम फास्फेट है कि नाइट्रो फास्फेट है या सिंगल सुपर फास्फेट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस पर। क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है मृदा में नीम की अवस्था, ठीक है, मृदा में नीम की अवस्था जिस पर पौधे मुरझाना शुरू कर देते हैं उसे कहते हैं। ठीक है, यहाँ नीम नहीं रहेगा, यहाँ नमी रहेगा मेरे दोस्तों। ठीक है, मृदा में नमी की अवस्था जिस पर पौधे मुरझाना शुरू कर दें उसे क्या कहते हैं, नमी धारण क्षमता कहते हैं, मुरझान बिंदु कहते हैं, आर्द्रता ग्राही गुणांक कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगर मृदा में नमी की अवस्था जिस पौधे पर मुरझान बिंदु कर दे यानी कि पौधे मुरझा जाते हैं उसको क्या कहते हैं, मुरझान बिंदु कहा जाता है, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीस कह रहा है राइजोबियम सूक्ष्म जीवाणु की गांठों में पाया जाता है। ठीक है, किनकी गांठों में पाया जाता है ये आपको बताना है। अन्य वाली अन्य वाली फसलें यानी कि अनाज वाली फसलों में, दलहनी वाली फसलों में, तिलहनी वाली फसलों में या रेशे वाली फसलों में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दलहनी फसलें जो होती हैं इसके अंदर राइजोबियम जो होता है वो सूक्ष्म जीवाणु गांठों में पाया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं इकतीस पर। क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है किस मृदा की जल धारण क्षमता अधिक होती है, बलुई मृदा, बलुई मृदा, दोमट, दोमट मृदा या मटियार दोमट मृदा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मटियार दोमट मृदा जो होती है इसमें क्या होता है, जल धारण क्षमता अधिक होता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस पर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है कृषि मृदा की जल धारण क्षमता अधिक होती है, बलुई मृदा में, सिल्ट मृदा में, मठियार में या दोमट में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दोमट मृदा जो होती है इसमें क्या होता है, कृषि के लिए मृदा की जल धारण क्षमता सबसे अच्छी मानी जाती है। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तैंतीस, संगमरमर है, ठीक है, आग्नेय चट्टान है, अवसादी चट्टान है, कायांतरिक चट्टान है या इनमें से कोई नहीं। तो जो संगमरमर होता है मेरे दोस्तों वो क्या होता है, कायांतरिक चट्टान होता है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कह रहा है अरहर के 200 किलोग्राम बीज उपचारित करने के लिए एक लीटर पानी और थायरम पचहत्तर डब्ल्यू पी डी पी कितने ग्राम की आवश्यकता पड़ती है? 150 ग्राम, 50 ग्राम, 400 ग्राम या 200 ग्राम की आवश्यकता पड़ेगी 200 किलोग्राम बीज को उपचारित करने के लिए, यानी कि एक लीटर पानी में थायरम की मात्रा कितनी लेनी है यही आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि 150 ग्राम की आवश्यकता पड़ती है 200 किलोग्राम बीज को उपचारित करने के लिए। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर एक सौ सॉरी पैंतीस पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है गेहूं की सोनालिका किस्म निम्नलिखित में से किस रोग को रोग की रोगरोधी है। ठीक है, यानी कि रेसिस्टेंट वैरायटी है, कौन से रोग की, तो आपको बताना है सोनालिका जो वैरायटी है। ठीक है, भू, भूरा अथवा पत्ती कीट का, पीला अथवा धारीदार कीट का, या रतुआ कीट का, या का, काला अथवा तना कीट का, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फर्स्ट, यानी कि भूरा अथवा पत्ती कीट का क्या है, सोनालिका जो किसमें रेसिस्टेंट वैरायटी है। ठीक है, पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं छत्तीस पर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस कह रहा है लाख में रेंजिन का अंश कितना होता है, अट्ठाईस परसेंट, अड़तालीस परसेंट, अड़सठ परसेंट या अठहत्तर परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि अड़सठ परसेंट जो होता है रेंजिन का अंश होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सैंतीस कह रहा है सेरीकल्चर कहते हैं, किसे कहते हैं सेरीकल्चर? मधुमक्खी पालन को, रेशम कीट को, लाख उद्योग को या मछली पालन को। बहुत ही सिंपल और आसान क्वेश्चन है, यानी कि रेशम कीट को क्या कहा जाता है, सेरीकल्चर कहा जाता है। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तीस कह रहा है वैज्ञानिक मानक के अनुसार मक्खन में कम से कम कितनी प्रतिशत वसा का अंश होता है? चौरासी परसेंट, अस्सी परसेंट, निन्यानवे परसेंट या सत्तर परसेंट। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड वाला अस्सी परसेंट। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस पर। क्वेश्चन नंबर उनतालीस कह रहा है मेरे दोस्तों, सूची वन को सूची दो से मिलान करना। ठीक है, एक तरफ दिया है फसल का नाम, दूसरा दूसरी तरफ दिया है वैज्ञानिक नाम। ठीक है, आपको बताना है कि अमरूद का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, पपीता का अमरूद वैज्ञानिक नाम क्या होता है, सपोटा का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, अनार का वैज्ञानिक नाम क्या होता है। इन ऑप्शन में आप ध्यान से पढ़िए और फिर उसके बाद लगाइए। पहला ऑप्शन कह रहा है कि अमरूद, अमरूद का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? अमरूद का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा सीडियम गुआजावा, यानी कि सेकंड पर जाएगा। उसके बाद पपीता, पपीता के बारे में जानते हैं, पपीता का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? कैरिका पपाया होता है। उसके बाद सपोटा का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? ठीक है, यहाँ सपोटा दिया हुआ है, आर्चर सपोटा, ये हो जाएगा इसका वैज्ञानिक नाम। उसके बाद अनार का वैज्ञानिक नाम जानते ही हैं, पुनिका ग्रेनेटम जो होता है, ये अनार का वैज्ञानिक नाम होता है, यानी कि सेकंड ऑप्शन हमारा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं चालीस पर। क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है मुर्गी की भारतीय नस्ल है लेगहॉर्न, असील, न्यू न्यू हैम्पशायर या रोड आयरलैंड रेड। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असील जो है, असील के बारे में जानते ही हैं, ये भारतीय नस्ल की मुर्गी है, यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी लेगहॉर्न है, न्यू हैम्पशायर है, रोड आयरलैंड, ये सब विदेशी नस्लें हैं। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की। क्वेश्चन नंबर इकतालीस कह रहा है एनडीआरआई यानी कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? ये आपको दिल्ली में है, इज्जत नगर में है, भुवनेश्वर में या करनाल में। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, यानी कि एनडीआरआई कहाँ पर स्थित है? ये करनाल हरियाणा के अंदर स्थित है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस पर। क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? कुक्कुट विकास से, डेयरी उद्योग से, भूमि संरक्षण से या बाढ़ नियंत्रण से। तो बहुत ही सिंपल सा इसका क्वेश्चन का आंसर है, यानी कि डेयरी विकास से संबंधित क्या है? ऑपरेशन फ्लड, ठीक है, जो वर्गीस कुरियन के द्वारा चलाया गया था इसको। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तिरालीस कह रहा है कि सबसे अधिक विषैले तत्व प्रतिदिन किस शहर में घुलते हैं? ठीक है, तो दिल्ली में, मुंबई में, कोलकाता में या चेन्नई में। यहाँ पर मतलब यानी कि सबसे ज़्यादा जो प्रदूषित शहर कौन सा है, तो ये आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा प्रदूषित है और विषैले तत्व प्रतिदिन सबसे अधिक घुलते रहते हैं। ठीक है, तो पहला ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस कह रहा है निम्नलिखित में से जिन्होंने कृषि पर जोर दिया, किन्होंने कृषि पर जोर दिया ये आपको बताना है। नियो क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने, क्लासिकल अर्थशास्त्रियों ने, फिजियो फिजियोक्रेट्स अर्थशास्त्रियों ने या उपयुक्त में से किसी ने भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसको फिजियोक्रेट्स अर्थशास्त्रियों के द्वारा कृषि पर जोर दिया गया। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कह रहा है वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में भारत सरकार ने घोषित किया, ठीक है, आपको बताना है उन्नीस सौ उन्यासी में भारत सरकार ने क्या घोषित किया? सामाजिक वानिकी अधिनियम घोषित किया या वानिकी अधिनियम या वन संरक्षण अधिनियम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि इनमें से कोई नहीं। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस पर।
क्वेश्चन नंबर छियालीस कह रहा है, महिला समृद्धि योजना कब प्रारंभ की गई थी? दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे, दो अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे, दो अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को महिला समृद्धि योजना प्रारंभ की गई थी। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सैंतालीस कह रहा है, भारत में ग्रामीण बैंक कब से प्रारंभ किए गए? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ छिहत्तर या उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस पर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है, दीनदयाल विकास योजना किस वर्ष से आरंभ हुई? उन्नीस सौ नवासी नब्बे में, नब्बे से इक्यानवे, इक्यानवे बानवे या उन्नीस सौ बानवे से तिरानवे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर बानवे में, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर है, जो कि दीनदयाल विकास योजना प्रारंभ की गई थी। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनचास, उत्तर प्रदेश के दुग्ध उत्पादन का में स्थान है, प्रथम स्थान, द्वितीय स्थान, तृतीय स्थान या चतुर्थ स्थान। तो उत्तर प्रदेश का जो दुग्ध उत्पादन में स्थान है वो प्रथम स्थान है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन है, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचास मेरे दोस्तों, आम का प्रमुख कीट क्या है? ठीक है, आम का प्रमुख कीट आपको बताना है कौन सा है, मिलीबग है, चेपा है, पत्ती छेदक है या जड़ छेदक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मिलीबग जो है मैंगो का सबसे प्रमुख कीट माना जाता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन पर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन कह रहा है मेरे दोस्तों, निम्नलिखित में से निम्नलिखित फसलों में से कौन एक मानव रचित फसल है? ठीक है, जौ है, टिट्रिकेल है, गेहूं या राई। तो इसका करेक्ट आंसर है यानी कि टिट्रिकेल जो है ये मानव रचित फसल है। ठीक है, गेहूं की है टिट्रिकेल, जो कि राई और गेहूं के बीच में क्रॉस करके टिट्रिकेल निकाली गई थी। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर बावन कह रहा है कि गोल्डन एकड़ एक प्रजाति है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है। ठीक है, हर बार एग्जाम में देखा गया है कि ये क्वेश्चन हमेशा आता रहता है। गोल्डन एकड़ एक किसकी प्रजाति है? फूल गोभी की है, पात गोभी की, गाजर की या प्याज की। तो गोल्डन एकड़ जो प्रजाति है ये मेरे दोस्तों हो जाएगी यानी कि पात गोभी की हो जाएगी। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन पर। क्वेश्चन नंबर तिरपन कह रहा है क्लोरोफिल निर्माण में कौन से दो तत्व आवश्यक होते हैं? ठीक है, आपको बताना क्लोरोफिल निर्माण में कौन से ऐसे दो जो पोषक तत्व होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं, कैल्शियम और पोटेशियम, दूसरा सोडियम और कॉपर, तीसरा ऑप्शन है आयरन और मैग्नीशियम, चौथा ऑप्शन है सल्फर और फास्फोरस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि आयरन और मैग्नीशियम जो होते हैं ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है, क्लोरोफिल निर्माण में। तो थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन पर।
क्वेश्चन नंबर चौवन कह रहा है, काली मिट्टी सबसे अधिक उपयुक्त होती है जूट की खेती के लिए, धान की खेती के लिए, कपास की खेती के लिए या गेहूं की खेती के लिए। तो काली मृदा जो सबसे अच्छी मानी जाती है वो कपास की खेती के लिए अच्छी मानी जाती है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचपन कह रहा है, भारत को कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो पंद्रह है, आठ है, बीस है या पच्चीस है। चार ऑप्शन में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, अगर भारत की पूछ रहा तो बीस कृषि सस्य पारिस्थितिक क्षेत्रों में बांटा गया है, यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन पर। क्वेश्चन नंबर छप्पन कह रहा है, धान के खेत में उत्सर्जित होने वाली गैस कौन सी होती है? अमोनियम, मीथेन, इथेन या प्रोपेन। तो धान के खेत में उत्सर्जित होने वाली गैस कौन सी होती है भाई साहब? ये होती है मीथेन होती है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्तावन कह रहा है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा नाइट्रस यानी कि एन ओ टू को नाइट्रस एन ओ थ्री में परिवर्तित किया जाता है? तो नाइट्रोसोमोनास है, नाइट्रोकोकस है या नाइट्रोबैक्टर है या नाइट्रोबैक्टीरियम है, ठीक है, नाइट्रोबैक्टर या एजो एजोक्टोबैक्टर। तो इन चारों ऑप्शनों में से ध्यानपूर्वक बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि नाइट्रोबैक्टर, ठीक है। ये क्या करता है, एन ओ टू को एन ओ थ्री में परिवर्तित कर देता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन करा, ब्रेस्का कैरिनाटा किसका वानस्पतिक नाम है जिसको जाना जाता है? करण सरसों का, इथोपियन सरसों का या एक या दो दोनों या गोभी सरसों का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अट्ठावन का, यानी कि थर्ड वाला, फर्स्ट और सेकंड दोनों का, ठीक है, फर्स्ट भी है और सेकंड का, दोनों का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? ब्रेस्का कैरिनाटा होता है, करण सरसों और इथोपियन सरसों का, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ पर। क्वेश्चन नंबर उनसठ कह रहा है, बीज प्रशिक्षण में टेट्राजोलियम क्लोराइड का प्रयोग किसके निर्धारण के लिए किया जाता है? अंकुरण के लिए, शुद्धता के लिए, जीवन क्षमता के लिए, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उनसठ का, यानी कि जीवन क्षमता के लिए। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। जीवन क्षमता के लिए हम क्या करते हैं, टेट्राजोलियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है बीज परीक्षण में, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर साठ पर। क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है, भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र स्थापित किया गया बिहार में, पांडिचेरी में, राजस्थान में या हरियाणा में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि आप लोग जानते हैं पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया था, पांडिचेरी में स्थापित किया गया था। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इकसठ, क्वेश्चन नंबर इकसठ कह रहा है मेरे दोस्त, दूध का हिमांक जिसको क्या कहते हैं, फ्रीजिंग कहा जाता है, होता है, कितना होता है ये आपको बताना है। प्लस जीरो पॉइंट चार पाँच डिग्री सेंटीग्रेड या zero point zero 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 degree centigrade या one point zero three two degree centigrade या minus zero point five five degree centigrade. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि दूध का हिमांक जो होता है जिसको फ्रीजिंग कहा जाता है वो कितना होता है, माइनस जीरो पॉइंट पाँच पाँच डिग्री सेंटीग्रेड होता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर बासठ, क्वेश्चन नंबर बासठ जो कह रहा है कि बहुतांत्रिका शोध किस पोषक तत्व की कमी का लक्षण है, ठीक है, निकोटिनामाइड्स या रेटिनॉल का या साइनो कोबाल साइनो कोबालमीन का या थायमीन का, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बासठ का, यानी कि फोर्थ ऑप्शन थायमीन, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर। क्वेश्चन नंबर तिरसठ कह रहा है भारी कार्य करने वाले एक बैल को कुल कितने दाने की आवश्यकता होती है? दो किलोग्राम, साढ़े तीन किलोग्राम, तीन किलोग्राम या डेढ़ किलोग्राम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि तीन किलोग्राम, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंसठ, चौंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में वीर्य तनुकरण का संतृप्त दर कितनी होती है? एक अनुपात सौ, एक अनुपात चार सौ, एक अनुपात दो सौ, एक अनुपात एक हज़ार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक अनुपात दो सौ। ये आप याद रखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे दोनों। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ पर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ कह रहा है मोटे चारों में टीडीएन की अधिकतम व रेशे की न्यूनतम मात्रा कितनी होती है? अट्ठारह से साठ प्रतिशत, साठ एवं अट्ठारह परसेंट, बीस एवं अड़तालीस परसेंट या अड़तालीस या बीस परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड साठ एवं अट्ठारह परसेंट, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ पर। क्वेश्चन नंबर छाछठ कह रहा है युवक मंगल दल युवा संगठन है, ठीक है, आपको बताना है युवक मंगल दल युवा संगठन जो है ये किस देश का है? भारत का है, पाकिस्तान का है, बांग्लादेश का है या नेपाल का है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि भारत का है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर। सड़सठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत के राष्ट्रीय योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? ठीक है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या योजना मंत्री। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ पर। क्वेश्चन नंबर अड़सठ कह रहा है लेखपाल सचिव होता है भूमि प्रबंधन समिति का, ग्राम विकास पंचायत का, न्याय पंचायत का, विकास खंड पंचायत का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अड़सठ का मेरे दोस्तों भूमि प्रबंध समिति का, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर कह रहा है चरी बरसीम धान मटर फसल चक्र चलाने के लिए कितने खेतों की आवश्यकता होती है? दो खेत, एक खेत, चार खेत या तीन खेत। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दो खेतों की आवश्यकता होती है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर पर।
क्वेश्चन नंबर सत्तर कह रहा है निम्नलिखित में से सूचक फसल कौन है? ठीक है, आपको बताना है इसमें से सूचक प्लांट्स कौन सा है, बाजरा है, ज्वार है, गोभी है या प्याज है। ठीक है, यानी कि सूचक पौधे उसे कहते हैं, यानी कि कोई भी प्लांट है वो दर्शा देता है पहले कि इस पोषक तत्व की इस प्लांट में कमी है, उसके लक्षण पहले ही प्रकट होते हैं, उसे सूचक प्लांट कहते हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि गोभी। गोभी जो होता है ये सूचक प्लांट माना जाता है। ठीक है, बाकी बाजरा, ज्वार, प्याज ये सब सूचक प्लांट नहीं आते हैं। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर कह रहा है आम की कौन सी प्रजाति गुच्छा रोग की अवरोधी है? ठीक है, लंगड़ा, मलिका, दशहरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इकहत्तर का, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर बहत्तर कह रहा है पपेन निकाला जाता है, किससे निकाला जाता है? पॉपी से, पपीता से, रबड़ से या चीड़ से। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, या इसको कह सकते हैं पपीता जो है, पपीता से क्या निकाला जाता है? पपेन निकाला जाता है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा फल फलों का राजा कहलाता है? काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, बच्चे बच्चे बता देंगे इसको। तो मैंगो जो होता है ये फलों का राजा कहलाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा एक जोड़ा सही है? ठीक है, इसमें से बताना कौन सा जोड़ा एक सही है, बाकी सब तीनों गलत है। धान का सफ़ेद गिडार, आलू का दीमक, गन्ना का गंदीवग या चना का फली छेदक। तो जाहिर सी बात है इसमें आप लोग जानते हैं कि चने का प्रमुख कीट कौन सा होता है, फली छेदक होता है। ठीक है, तो इसका प्रमुख कीट होता है, इसलिए फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी धान का जो है गिडार नहीं होता, आलू का दीमक नहीं होता, गन्ना का गंदीबग नहीं होती है। तो ये आप याद रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कह रहा है गेहूं में करनाल बंट होता है, बैक्टीरियल है, फफूंद है, जिंक की कमी से या वायरस डिजीज है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फंगस के द्वारा होता है करनाल बंट। ठीक है, गेहूं में। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर पर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर कह रहा है कौन कृषि वित्त की पूर्ति का स्रोत है? साहूकार, अड़तिया, संबंधी या सरकार। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा कृषि वित्त की पूर्ति का स्रोत है। तो सरकार जो है ये क्या है, कृषि वित्त की पूर्ति का स्रोत माना जाता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सतहत्तर कह रहा है मुर्गी पालन में प्रोटीन देने वाला सबसे उत्तम स्रोत क्या है? लोन मील, इसको ये लोन नहीं ये बोन मील होता है। ठीक है, bone meal, rice polish, fish meal या मीटर मील। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सतहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फिश मील जो होता है ये प्रोटीन का कार्य करता है, इसलिए इसमें फिश मील दिया जाता है मुर्गी पालन जो करते हैं मुर्गियों के लिए। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चलते हैं अठहत्तर पर।
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर कह रहा है प्रसार शिक्षा का उद्भव हुआ संयुक्त राज्य अमेरिका में, जापान में, इंग्लैंड में या भारत में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि अमेरिका में, संयुक्त राज्य अमेरिका में क्या हुआ, प्रसार शिक्षा का उद्भव हुआ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्यासी, उन्यासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है ऋतुमयी भैंस में गर्भाधान का उत्तम स्थान चिन्हित किया गया है, वाल्वा में, वेजाइना में, सर्विक्स में या ओविडक्ट में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सर्विक्स के अंदर, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर अस्सी पर। क्वेश्चन नंबर अस्सी कह रहा है फीड का एन एफ ई से बना होता है, वेजिटेबल वेजिटेबल प्रोटीन, घुलनशील कार्बोहाइड्रेट या वेजिटेबल फ्रूट फाइबर या वेजिटेबल वसा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अस्सी का, यानी कि सेकंड वाला घुलनशील कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यासी कर रहा है तराई की मृदा में कमी होती है, जिंक की, लोहा की, गंधक की या मोलिब्डेनम की। तो तराई की जो मृदा होती है उसमें हमेशा जेड एन की कमी पाई जाती है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी पर। क्वेश्चन नंबर बयासी कह रहा है कि मृदा कणों का व्यवस्थापन उल्लेख करता है मृदा भार का, मृदा संगठन का, मृदा संरचना का, मृदा गठन का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मृदा संरचना का। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तिरासी कह रहा है कौन सा रसायन बीज शोधन में प्रयोग होता है, थीरम है, टू फोर डी है, मेलाथियान है या आइसोप्रोटान है। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा तिरासी का, यानी कि फर्स्ट थीरम जो होता है ये बीज शोधन में प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये फंगिसाइड है, फंगस से संबंधित जितने भी रोग होते हैं उसको सीड ट्रीटमेंट में काम में लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौरासी कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा फसल भूमि संरक्षी फसल नहीं है। ठीक है, मूंग है, उर्द है, लोबिया है, मक्का है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौरासी का। आप लोग जानते हैं मक्का जो होता है ये मृदा को संरक्षण करने में कोई भूमिका नहीं निभाता। बाकी उर्द, लोबिया, ये मूंग है, ये मृदा को रोकने का काम करती हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान से जाने के लिए बचाती हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ ऑप्शन मक्का। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पचासी पर। क्वेश्चन नंबर पचासी का निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक उर्वरक का उदाहरण है? Sodium nitrate, urea, ammonium sulphate, di ammonium sulphate. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड ऑप्शन यूरिया जो होता है ये कार्बनिक उर्वरक का उदाहरण माना जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छियासी, आंवला में नेक्रोसिस होता है। ठीक है, आपको बताना है आंवला में नेक्रोसिस जो बीमारी होती है किसकी कमी के कारण होती है? बोरान तत्व की कमी के कारण, लोह तत्व की कमी के कारण, एनपीके की कमी के कारण, तांबा की कमी के कारण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि बोरान तत्व की कमी के कारण क्या होता है, नेक्रोसिस रोग हो जाता है आंवला के अंदर। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर छियासी पर।
क्वेश्चन नंबर सतासी बहुत इजी, बहुत आसान क्वेश्चन है, हमेशा पढ़ते आए हैं आप लोग। आम का उत्पत्ति स्थान कहाँ है? चीन है, भारत वर्मा क्षेत्र है, उष्णकटिबंधीय अमेरिका है या दक्षिणी यूएसए है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सत्तासी का क्या हो जाएगा, आम के उत्पत्ति स्थान कहाँ माना गया, भारत बर्मा क्षेत्र माना गया। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अट्ठासी कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय फल है। ठीक है, जानते हैं आप लोग मैंगो जो होता है ये क्या है, राष्ट्रीय फल है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं नवासी पर। क्वेश्चन नंबर नवासी कह रहा एक तरफ उत्पादन, सूची वन को सूची टू से मिलाना है, एक तरफ उत्पादन दिया है, एक तरफ फल दिया है। ठीक है, यानी कि कौन से फल से कौन सा उत्पाद बनाया जाता है। जैसे हम बात कर लेते हैं पहले मार्मलेड। मार्मलेड किससे बनता है? खट्टे फलों से बनता है। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। पपेन किससे बनता है? ये पपीते से बनता है, ये सही हो जाएगा। उसके बाद चिप्स किससे बनता है? जेली किससे बनता है, ये आपको बताना है। ठीक है, जो चिप्स है ये बनेगा केला से। ठीक है, केला की कुछ वैरायटियाँ आती है जो चिप्स बनाने में काम में ली जाती है। उसके बाद अमरूद से क्या बनती है? जेली बनती है। तो इसका फोर्थ वाला जो है एकदम सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि सेकंड, थर्ड और फोर्थ और वन। ठीक है, ये एकदम ध्यान रखेंगे। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे पर। क्वेश्चन नंबर नब्बे कह रहा है आंवला के पौधे के उत्पादन हेतु कौन सी विधि कौन सी विधि व्यावसायिक रूप में प्रयोग में लाई जाती है या अपनाई जाती है? बीज द्वारा, रिंग बडिंग द्वारा, पेंच बडिंग द्वारा या टी बडिंग द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि टी बडिंग का प्रयोग करते हैं आंवला के पौधरोपण के लिए या व्यावसायिक प्रवर्धन के लिए जो काम में लेते हैं, टी बडिंग का ही काम में लिया जाता है। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यानवे पे। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे कह रहा है पौधों को जिन दो तत्वों की अधिकतम आवश्यकता होती है वह नाइट्रोजन और दूसरा कौन सा, ये आपको बताना है। पोटेशियम है, जिंक है, कॉपर है या सल्फेट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पोटेशियम। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे पे। क्वेश्चन नंबर बानवे कह रहा है जिंक का सबसे अधिकतम प्रचलित उर्वरक का प्रकार है। Zinc chelate, zinc oxide, zinc sulphate या जिंक राख। तो जिंक ऑक्साइड जो होता है ये सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है या उर्वरक माना जाता है जिंक का। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं बानवे पे। क्वेश्चन नंबर तिरानवे करा है हरी खाद का उपयोग अधिकतर किसके स्रोत के रूप में किया जाता है? जिंक के लिए, कार्बन के लिए, फास्फोरस के लिए, नाइट्रोजन के लिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप ध्यान देंगे हरी खाद का उपयोग अधिकतर किसके स्रोत के रूप में किया जाता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में किया जाता है, ताकि नाइट्रोजन इकट्ठा हो जाए। ठीक है, उस भूमि में नाइट्रोजन के देने की मात्रा कम किया जा सकता है। तो ये फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौरानवे कह रहा है समसूत्री विभाजन किस कोशिका में होता है?
सोमेटिक कोशिका में, जर्म कोशिका में, गुणसूत्र कोशिका में या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि सोमेटिक कोशिका में समसूत्री विभाजन होता है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं पंचानवे पे। क्वेश्चन नंबर पंचानवे करा, अच्छे साइलेज में नमी की प्रतिशत मात्रा कितनी होनी चाहिए? तीस से चालीस परसेंट, चालीस से पचास परसेंट, पचास से साठ परसेंट या साठ से सत्तर परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पचास से साठ परसेंट, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर छियानवे, क्वेश्चन नंबर छियानवे कह रहा है पशुओं के शरीर में कैल्शियम की मात्रा कितने प्रतिशत पाई जाती है? एक पॉइंट तीन परसेंट, दो पॉइंट तीन परसेंट, तीन पॉइंट तीन परसेंट या चार पॉइंट तीन परसेंट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि तीन पॉइंट तीन परसेंट। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तानवे पे। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे कह रहा है भारत का वार्षिक दुग्ध उत्पादन कितना है? सत्रह मिलियन टन, एक सौ दस मिलियन टन, दो सौ मिलियन टन या दो सौ पचास मिलियन टन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि एक सौ दस मिलियन टन, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए। ये जो हम करा करा रहे हैं प्रैक्टिस सेट नंबर दो है और इसमें 125 क्वेश्चन टीजीटी और पीजीटी में पूछा जाता है, तो उसी के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन की सीरीज बनाई गई है ताकि अधिकतर क्वेश्चन आपको ये हमारी सीरीज से मिल सकें। ठीक है, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 98 पर। 98 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गाय के दुग्ध का अपेक्षित घनत्व होता है एक पॉइंट दो जीरो आठ या एक पॉइंट जीरो तीन जीरो या एक पॉइंट जीरो तीन एक या एक पॉइंट जीरो चार पाँच। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 98 का, यानी कि थर्ड सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, one point zero three zero second option एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर निन्यानवे पे। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कह रहा है सूर्य के प्रकाश की हरी किरणों का अवशो-, अवशोषण किसके द्वारा होता है? फाइकोइथ्रिन द्वारा, कैराटिनोइड्स द्वारा या क्लोरोफिल्स द्वारा या फाइकोसाइनिन द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, कैराटिन टिनवाइंस द्वारा ये क्या होता है, हरी किरणों का अवशोषण होता है। ठीक है, सूर्य प्रकाश की। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सौ, क्वेश्चन नंबर सौ कह रहा है परिपक्व बीज में केंद्र के परसिस्टेंट बाहरी परत को क्या कहते हैं? पेरिस्पर्म कहते हैं, मासांकुर या मधिमास कहते हैं या एंडोस्टोम्स कहते हैं या एंडो एंडोलिथियम कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि पेरिस्पर्म कहते हैं, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 101 पर।
क्वेश्चन नंबर 101 कह रहा है पौधे में सिट्रस कैंकर किस से उत्पन्न होता है? वायरस से, माइकोप्लाज्मा द्वारा, कवक द्वारा या बैक्टीरियल द्वारा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बैक्टीरियल डिजीज है कैंकर, सिट्रस कैंकर जो होता है, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 102, क्वेश्चन नंबर 102 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कवक खाद की तरह प्रयोग किया जाता है? ठीक है, ट्यूबर्स मेलानोस्पर्म, आस्टिलेगो मेडिस या कोप्राइनस सिनेरियस म्यूकर म्यूसिडो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि ट्यूबर मेलानोस्पर्म, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन सा फैक्टेटिव पैरासाइट्स है? ठीक है, फाइटोप्थोरा, अल्टरनेरिया, पीथियम या एल्ब्यूगो, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अल्टरनेरिया जो होता है या अल्टरनेरिया यानी कि सेकंड ऑप्शन जो है ये फैक्लेटिव पैरासाइट्स है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 104 पर। क्वेश्चन नंबर 104 कह रहा है आलू में पछेती झुलसा रोग का कारण क्या है? सिस्टोपस है, फाइटोप्थोरा है, अल्टरनेरिया है या एस्टिलेगो है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फाइटोप्थोरा है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस द्वारा होता है ये पछेती झुलसा और अगेती झुलसा अल्टरनेरिया सोलेनाई द्वारा, ये आप याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 105 पर। क्वेश्चन नंबर 105 कह रहा है विषाणु में उपस्थित होता है केवल आरएनए, केवल डीएनए, आरएनए और डीएनए दोनों, ना तो आरएनए ना तो डीएनए, ठीक है, इनमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आरएनए और डीएनए दोनों, ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 106 पर। क्वेश्चन नंबर 106 करा है यदि फार्म क्रियाओं को करने के लिए निश्चित अवधि के श्रम किराए पर लिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? स्थायी मजदूर कहते हैं, पारिवारिक मजदूर कहते हैं या आकस्मिक मजदूर कहते हैं या अंकुशल मजदूर कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड, आकस्मिक मजदूर कहा जाता है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 107 कह रहा है मजदूरी पुरस्कार है, ठीक है, मजदूरी क्या है? पुरस्कार है, पूंजी का, भूमि का, श्रम का या प्रबंधन का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि श्रम का, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये मजदूरी पुरस्कार है, ठीक है, श्रम का। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 108 पर। क्वेश्चन नंबर 108 कह रहा लाभ का मजदूरी सिद्धांत प्रतिपादित किया गया एफ ए वाकर द्वारा, जे बी क्लार्क द्वारा, एफ बी हाले द्वारा या टॉजिंग द्वारा, ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। लाभ का मजदूरी सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था टॉजिंग के द्वारा, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 109। 109 नंबर क्वेश्चन कह रहा है प्राथमिक कृषि सहकारी समितियां उपलब्ध कराती हैं अल्प अवधि ऋण, अल्प और मध्यम अवधि ऋण, दीर्घ अवधि ऋण या सभी प्रकार के ऋण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्प मध्यम अवधि वाला ऋण, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 110 पर।
क्वेश्चन नंबर काफ़ी इजी है 110, सहकारी समिति अधिनियम पास होने का वर्ष क्या है? 1904, 1910, 1915, 1935। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सहकारी समिति अधिनियम पास कब हुआ था? 1904 में हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 111 कह रहा है सेकेरम ऑप्सिनेरम वैज्ञानिक नाम किसका है? गेहूं का, चुकंदर का, गन्ना का, धान का। काफ़ी इजी और आसान है, यानी कि सेकेरम ऑप्सिनेरम जो वैज्ञानिक नाम है ये हो जाएगा गन्ना का। ठीक है, उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं 112 पर। 112 नंबर क्वेश्चन कह रहा है सोयाबीन का उत्पत्ति स्थान कहाँ है? भारत है, श्रीलंका, यूएसए या चीन। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन। सोयाबीन का उत्पत्ति स्थान कहाँ माना गया है? चीन माना गया। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 113 पर। क्वेश्चन नंबर 113 कह रहा है धान में खैरा रोग की रोकथाम के लिए छिड़काव किया जाता है बोरेक्स का, कॉपर सल्फेट का, जिंक सल्फेट का या कैल्शियम सल्फेट का। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जिंक सल्फेट का छिड़काव किया जाता है धान में अगर खैरा रोग लग गया है तब। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 114 कह रहा है सरसों में कितने पुंकेसर पाए जाते हैं? पाँच, छः, सात या आठ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पुंकेसरों की संख्या छः होती है सरसों में। ठीक है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद 115 नंबर क्वेश्चन कह रहा है रेड डेलेसियस एक प्रजाति है, सेब की, अमरूद की, आम की या पपीता की। तो रेड डेलेसियस जो प्रजाति है ये हो जाएगी सेब की। फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 116 पर। क्वेश्चन नंबर 116 कह रहा है कौन सी नोजल खरपतवार नाशी के छिड़काव में उपयोग किया जाता है? कोन, इम्पैक्ट, एनुलर या फ्लैट फैन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि इम्पैक्ट जो होता है ये नोजल खरपतवार नाशी छिड़काव में काम में लिया जाता है। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 117, 117 कह रहा है दूध का शर्करा कहलाता है, ग्लूकोज कहलाता है, लैक्टोज कहलाता है, सुक्रोज कहलाता है या फ्रुक्टोज कहलाता है। तो दूध का जो शर्करा होता है ये क्या कहलाता है मेरे दोस्तों? लैक्टोज कहलाता है। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। 125 क्वेश्चनों की सीरीज है, हम धीरे धीरे लास्ट क्वेश्चनों की तरफ बढ़ रहे हैं। ठीक है, दो चार पाँच क्वेश्चन और हैं, इसको भी हम देख लेंगे अच्छे से। तो ये सीरीज को आप पूरा देखिए क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन इससे टीजीटी और पीजीटी के एग्जामों में आने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 118 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 118 कह रहा है मोथा किस कुल का पौधा है। ठीक है, आपको बताना मोथा जो एक घास होती है ये किस कुल की फैमिली है, फैमिली इसकी बताना है। ठीक है, ग्रेमिनी, पोएसी, मालवेसी, साइप्रेसी या लिलिएसी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मोथा जो होता है साइप्रेसी फैमिली से बिलोंग करता है। थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चलते हैं 119 पर। 119 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कार्बोहाइड्रेट किसकी कमी से पत्ती से पौधों की ओर जगहों पर नहीं पहुंचा, पहुंच पाती है? M N, boron, Z N, F A, M यानी कि आयरन। तो कार्बोहाइड्रेट किसकी कमी से क्या होता है, पत्ती से पौधों की ओर नहीं पहुंच पाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किसकी वजह से, बोरान तत्व की कमी के कारण ऐसा होता है। ठीक है, जो पत्ती से क्या होता है, पौधों की तरफ नहीं बढ़ सकती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 120 कह रहा है किसान मित्र एक कर्मचारी हैं, किसके हैं, केंद्र सरकार के हैं, निगम के हैं, राज्य सरकार के हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जामों में आया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार भी आने की काफ़ी ज़्यादा संभावना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, राज्य सरकार के किसान मित्र एक कर्मचारी होते हैं। ठीक है, थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 121 पर। क्वेश्चन नंबर 121 कह रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धान और गेहूं में कितने कितने पुंकेसर होते हैं। पहले आपको बताना है धान का, ठीक है, किसका बताना धान, उसके बाद बताना है गेहूं। ठीक है, गेहूं, इन दोनों में पुंकेसरों की संख्या कितनी कितनी होती है। पहला ऑप्शन तीन तीन धान में, तीन गेहूं में, छः धान में, छः गेहूं में, या तीन धान में और तीन छः गेहूं में, या छः धान में और तीन गेहूं में। अभी आपको पीछे हम बताए थे कि धान के अंदर पुंकेसरों की संख्या कितनी होती है। अगर अगर आपको याद हो तो आप पकड़ लेंगे कि मतलब कितने पुंकेसर होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धान में पुंकेसरों की संख्या कितनी होती है, छः होती है, और गेहूं में तीन होती है। तो यहाँ पे लिख दे रहे हैं धान में पुंकेसरों की संख्या छः और गेहूं में तीन होती है। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 122 पर। क्वेश्चन नंबर 122 कह रहा है परागकोश कितने पराग पुष्टों से बटा होता है, एक, दो, तीन या चार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि चार पराग कोश पराग पुटों से, से क्या होता है, बटा होता है। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 123 कह रहा है म्यूटेशन रिसर्च पुस्तक किसने लिखी है, मूलर ने, ऑरबेक ने, स्टैंडलर ने या या निल्सन इनले ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 123 का निल्सन इनले द्वारा क्या लिखी गई, म्यूटेशन रिसर्च पुस्तक लिखी गई। फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 और 25, जो कि आज की सीरीज के ये लास्ट क्वेश्चन होंगे। ठीक है, देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 124 कह रहा है सामान्यतः धान फसलों में कमी पाई जाती है। ठीक है, धान फसलों में किसकी कमी पाई जाती है, लाइसिन की पाई जाती है, मेथियोनिन की पाई जाती है, ट्रिप्टोफेन की या प्रोटीन की। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मेथियोनिन का कमी पाई जाती है धान की फसलों में। सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आज की जो प्रैक्टिस सेट था 125 क्वेश्चनों की सीरीज थी, आज ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा 125 नंबर। नीले रंग का टैग किसके लिए निर्गत किया जाता है, आधारीय बीज के लिए, पंजीकृत बीज के लिए, प्रमाणित बीज के लिए या केंद्रक बीज के लिए। तो आप लोग जानते हैं काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। प्रमाणित बीज के लिए क्या किया जाता है, नीले रंग के टैग का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आज के हमारे जो प्रैक्टिस सेट 125 नंबर के क्वेश्चन थे तो यहीं समाप्त होती है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए, ठीक है। इसी प्रकार के टीजीटी के, पीजीटी के जितने भी प्रैक्टिस सेट रहेंगे हम उसको लाते रहेंगे और आप लोग अधिकतर सब्सक्राइब कराने की कोशिश करिए। सभी लोगों को धन्यवाद।